हेलो स्टूडेंट्स, मैं Pragya Pandey, guest lecturer government PG college Bemetara से। आज का हमारा टॉपिक है Orchidaceae Family. Orchidaceae Family जो है वो मोनोकॉटिलेडन्स से बिलोंग करते हैं। तो आइए देखते हैं इसके सिस्टमेटिक पोजीशंस और इसके कैरेक्टर्स। इसका सिस्टमेटिक पोजीशन ये है, kingdom Plantae, phylum Magnoliophyta, class Liliopsida, family Orchidaceae. अगर हम इसके जनरल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो Orchidaceae Family जो है वो फ्लावरिंग प्लांट्स का सबसे लार्जेस्ट फैमिली इसे माना गया है, जिसमें था वन थाउजेंड जेनरा और इसके अंदर में ट्वेंटी थाउजेंड स्पीशीज़ इसमें बिलोंग करती है। Orchidaceae जो फैमिली है वो कॉस्मोपॉलिटन है, वर्ल्ड वाइड ये स्प्रेड, स्प्राइट, स्प्रेडेड है। और अगर हम इसका रीजन देखें कि इस सबसे ज़्यादा कहाँ पर कल्टीवेश, कल्टीवेट होता है या ग्रो होता है, तो सबसे ज़्यादा यह ट्रॉपिकल रीजन में यह ग्रो होता है। बहुत रेयरली यह आर्कटिक रीजन्स में ग्रो करते हैं, लेकिन मोस्टली जो वार्म जो रीजन रहता है या जहाँ पे हाई टेम्परेचर रहता है वहाँ पर यह ग्रो करते हैं। इंडिया में अगर देखा जाए तो इसकी वन थर्टी जेनरा है और जिसमें एट हंड्रेड स्पीशीज़ बिलोंग करती है। इंडिया में बेसिकली यह ईस्टर्न हिमालयाज़, वेस्टर्न घाट और खासी हिल्स में इसका सबसे ज़्यादा कल्टीवेशन या ग्रोथ पाया गया है। अगर हम Orchidaceae Family के कैरेक्टर्स की बात करें तो यह Orchidaceae Family जो है वो हर्ब प्लांट है, हर्ब होता है और यह हर साल मिलने वाला, मतलब बहुवर्षीय होते हैं, बारह महीने मिलने वाले, अवेलेबल होने वाले यह फैमिली होती है। ये या तो एपीफाइट्स होते हैं, दूसरों पे निर्भर होने वाले, या फिर सेप्रोफाइट्स होते हैं जो स्वयं अपना खाना या स्वयं अपना पर अपने खुद के ऊपर ये सेल्फ डिपेंडेंट रहते हैं। कभी-कभी यह टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं। इनकी फ्लावर्स जो रहती हैं मोस्टली जाइगोमॉर्फिक रहती है, हर्माफ्रोडाइट रहते हैं, ओवरी इनमें इंफीरियर होती है। इनमें कैलिक्स करोला की जगह पेरियंथ पाया जाता है जो कि टू वर्ल्ड्स में प्रेजेंट रहते हैं। जो इनका जो पोस्टीरियर, जो इनर वर्ल्ड का जो मतलब अंदर वाले पोर्शन का जो पोस्टीरियर मतलब जो ऊपर वाला जो पेरियंथ रहता है वो लिप या लैबेलम के फॉर्म में यह प्रोड्यूस होता है। इसमें एक पेक्यूलियर स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहता है। पेक्यूलियर स्ट्रक्चर में लैबियम, कॉलम और रॉस्टेलम। आगे देखते हैं हम लोग ये स्ट्रक्चर क्या होता है। इसमें अगर स्टेमन्स की बात करें तो मोस्टली स्टेमन्स इसमें एक या एक से दो होते हैं और इनमें स्टैमिनोड प्रेजेंट रहते हैं। वन टू टू स्टैमिनोड जो पॉलन ग्रेन्स रहते हैं वो पॉलिनिया में इसमें यूनाइटेड रहते हैं। अगर इनमें इनके गायनेशियम की बात करें तो गायनेशियम इसमें तीन पाए जाते हैं, इसलिए ट्राइकार्पिलरी कहा जाता है। इन्फीरियर होते हैं और एक लॉक्यूल्स लिए हुए रहते हैं जिसे हम जो कि पेराइटल प्लेजेंटेशन में अरेंज्ड रहते हैं। जो फर्टाइल जो स्टेमन जो रहता है, जो फर्टिलाइजेशन या फिर जिसमें पॉलन ग्रेन होते हैं, मैच्योर पॉलन ग्रेन, वो स्टाइल से अटैच्ड रहता है और गायनेंड्रियम को प्रोड्यूस करता है। स्टिग्मा इसमें दो या तीन लोब्ड के बने हुए रहते हैं, कुछ में दो फर्टाइल होते हैं और एक स्टेराइल, और जो कि रोस्टेलम में या कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये थे Orchidaceae Family के सिस्टमेटिक पोजीशंस, उनके डिस्ट्रीब्यूशन और इनके कैरेक्टरिस्टिक्स। अगर हम इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स की बात करें, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में पहला है हैबिट, तो यह परेनियल हर्ब्स मतलब कि हर्ब प्लांट होते हैं जो कि बहुवर्षीय होते हैं। कभी-कभी कुछ स्पीशीज़ जैसे ऑर्किड जो स्पीशीज़ है वो टेरेस्ट्रियल होती है, कैटलिया स्पीशीज़ एपिफाइटिक होती है, न्यूटिया स्पीशीज़ जो रहती है वो सेप्रोफाइटिक होती है। ऑर्किड जनरली टेम्परेट रीजन में पाया जाता है, मेनली टेरेस्ट्रियल रीजन में, और जो एपिफाइटिक जो स्पीशीज़ रहते हैं वो ट्रॉपिकल रीजन्स में होते हैं, जो समटाइम्स जो रहते हैं वो क्लाइंबर्स हो सकते हैं। हम इनके अगर रूट की बात करें तो इनमें रूट एडवेंटिशियस रूट रहता है। सीड के रेडिकल पार्ट के अलावा अगर किसी पार्ट से अगर रूट का फॉर्मेशन होता है तो हम उसे एडवेंटिशियस रूट कहते हैं। ट्यूबरस रूट हो सकते हैं जो कि ऑर्किड में पाया जाता है। इनका जो रूट रहता है वो फ्लैशी रहता है, क्लाइंबिंग मतलब कि लता के समान रहेगा, और एरियल मतलब above the soil, sorry above the soil present रहता है। रूट हम लोग देखें कि मिट्टी के नीचे जनरली पाया जाता है, लेकिन अगर इसमें देखें रूट जो रहता है वो एरियल रहते हैं, हवा में या फिर सॉइल पार्ट मिट्टी के ऊपर में यह प्रेजेंट रहते हैं। इनका जो मेन रूट जो रहता है वो हमेशा ही एबसेंट होते हैं। इनके अगर हम स्टेम की बात करें, तने के स्ट्रक्चर की, तो इसका जो स्टेम होता है वो इरेक्ट होता है। समटाइम्स ये क्लाइंबिंग हो सकते हैं, एनुअल होते हैं एंड टेरेस्ट्रियल जो स्पीशीज़ रहती हैं वो एनुअल होते हैं, एपिफाइटिक स्पीशीज़ परेनियल होते हैं। इनका जो स्टेम है वो इतना थिक रहता है कि वो राइजोम या फिर सुडो बल्ब में वो कन्वर्ट हो जाता है, जैसे कि फेजस और बल्बोफाइलम स्पीशीज़ में या राइजोम या सुडो बल्ब्स में के फॉर्म में स्टेम प्रेजेंट रहते हैं। इनका जो स्टेम रहता है, जैसे कुछ स्पीशीज़ है टीनियोफाइलम, इस स्पीशीज़ में इसमें एरियल एसिमिलेटरी रूट्स पाए जाते हैं। जैसे एक बैनियन का ट्री, उसमें लेटरल रूट्स पाए जाते हैं जो एरियल रहते हैं और उनके ब्रांचेस में रहते हैं, हवा में लटकते हुए रहते हैं। वैसे ही Orchidaceae में भी एसिमिलेटरी रूट्स पाए जाते हैं। अगर हम इनके लीफ की बात करें तो इनका लीव्स जो रहता है वो सिंपल रहता है, इसमें ऑल्टरनेट अरेंजमेंट रहता है, बहुत कम ही स्पीशीज़ में इसमें ऑपोजिट अरेंजमेंट पाया जाता है। ये एक्रोलो एक्लोरोफाइलस स्केल्स में ये रिड्यूस हो जाते हैं। एक्लोरोफाइलस मतलब कि जिसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है, जिसके लीव्स में क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होता है। कभी-कभी कुछ स्पीशीज़ में एक्लोरोफाइलस लीव्स प्रेजेंट होते हैं। इनका जो लीव्स जो रहता है यूजुअली फ्लैशी रहते हैं, लीनियर, लीनियर मतलब कि लंबे, एक ही डायरेक्शन में पॉइंट आउट करते हुए सुई के समान उनकी स्ट्रक्चर होती है, जो कि ओवेट शेप में होते हैं। जो स्टेम को कई बार एनसर्कलिंग करता है, एनसर्कलिंग मतलब उन्हें कवर करके रखता है, उन्हें सराउंड करके रखता है। इनमें फॉलिएज लीव्स नहीं होता, लीव्स सिंपल रहती है लेकिन फॉलिएज लीव्स इसमें नहीं होता है। ये हैं इसके लीव्स के स्ट्रक्चर।
ये थे vegetative characters of Orchidaceae family. अगर हम इनके बात करें floral characters of Orchidaceae family, तो अगर इनकी इन्फ्लोरेसेंस को देखें तो इनमें इन्फ्लोरेसेंस जो रहता है वो सॉलिटरी पाया जाता है। कभी-कभी कुछ स्पीशीज़ में स्पाइक इन्फ्लोरेसेंस हो सकते हैं, रेजिम स्पीशीज़ इसमें पाई जा सकती है, कुछ स्पीशीज़ में पैनिकल या स्पीशी पैनिकल इन्फ्लोरेसेंस इसमें पाए जाते हैं। अगर हम इनके फ्लावर्स की बात करें तो फ्लावर जो रहते हैं वो वेरिएबल्स मतलब कि वेरिएशन लिए हुए रहते हैं, जो बहुत ही पेक्यूलियर इनका शेप होता है। और ये इनका जो फ्लावर जो रहता है शोई रहता है, शोई मतलब कि बहुत ब्यूटीफुल और कलरफुल रहते हैं, इसलिए एज अ शो प्लांट की तरह भी मतलब शो फ्लावर की तरह भी यह एक्ट करते हैं। इनमें ब्रैक्ट्स प्रेजेंट होते हैं और इस फ्लावर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं किया जा सकता, इसलिए यह फ्लावर जो रहते हैं वो जाइगोमॉर्फिक रहते हैं, बाइसेक्सुअल रहते हैं कॉमनली, लेकिन कुछ कुछ स्पीशीज़ में यूनिसेक्सुअल होते हैं, एपिगाइनस होते हैं, इसमें ओवरी जो रहती है वो इंफीरियर होती है। इनके फ्लावर ट्राइमेरस होते हैं। मोस्टली इसमें जो फ्लावर रहता है वो रेजुपिनेट होता है। रेजुपिनेट मतलब कि 180 डिग्री में ट्विस्टेड रहता है या फिर अपसाइड डाउन फ्लावर्स पाए जाते हैं। ये इसके फ्लावर्स हैं। तो इसमें ये इसके फ्लावर्स में आप ये देख सकते हैं, इसमें एक एंथर कैप है, इसमें एंथर में स्टिकी स्टिग्मा है और बेस ऑफ कॉलम है, तो इसे गाइनेंड्रियम कहते हैं क्योंकि जो जो एंथर है वो स्टिग्मा से अटैच हुआ रहता है। इसमें इसके पेटल्स में आप देख सकते हैं लिप प्रेजेंट रहता है, लेबलम, जो कि पोस्टीरियर जो एंड रहता है वो लिप या फिर लेबलम फॉर्म में उसका स्ट्रक्चर हो जाता है। ये एक ऑर्किड फ्लावर है, ऑर्किड फ्लावर का यह स्ट्रक्चर है। इसमें सेपल्स थ्री हैं और पेटल्स थ्री हैं। पेरियंथ की अगर हम बात करें तो ये है टेपल सिक्स, जो कि दो रो में प्रेजेंट रहते हैं, तीन टेपल आउटसाइड जो कि कैलिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं और तीन टेपल्स इनसाइड जो कि करोला को रिप्रेजेंट करते हैं। करोला को जो रिप्रेजेंट करते टेपल्स हैं वो कलरफुल होते हैं। और डिसिमिलर जैसे हम देखें तो टू लेटरल या विंग्स लाइक इसमें विंग्स लाइक इसमें टेपल्स होते हैं। जो थर्ड जो टेपल होता है, जो इनर वर्ल का, वो स्लाइटली मॉडिफाइड रहता है और बाहर की ओर प्रोजेक्ट होकर के लेबलम या लिप जैसा शेप करता है, जैसे आप ये देख सकते हैं, ये लिप या लेबलम। तो इसमें जो दो आप लोग देख सकते हैं ऊपर में जो एस है, जो एस है वो सेपल को डिनोट कर रहा है, जो पी है वो पेटल को डिनोट कर रहा है। तो दो जो टेपल हैं वो अपने नॉर्मल फॉर्म में है, लेकिन जो थर्ड पेटल है जिसे हम लिप और लेबलम कह रहे हैं वो आउटसाइड की ओर प्रोजेक्ट होकर के एक अलग से शेप या स्ट्रक्चर का वो फॉर्म करता है।
शू लाइक रहते हैं, ट्यूबुलर फॉर्म में रहते हैं। कई बार इनका जो फ्लावर रहता है वो बटरफ्लाई सॉरी पेरियन जो रहता है वो बटरफ्लाई शेप्ड में रहते हैं। ब्रांचिंग होती है और यह ब्यूटी ऑफ द फ्लावर ही भी इसे कहा जाता है क्योंकि ये फ्लावर की ब्यूटी है, उनकी शोभा को बढ़ाते हैं। एंड्रेशियम की बात करें तो एंड्रेशियम जो है वो टू फ्यूज्ड इसमें लेटरल स्टेमन्स है और एक जो रहता है वो टर्मिनल स्टेमन है, मतलब कि दो आपस में जुड़े हुए और एक जो रहता है टर्मिनल साइड पे जो रहता है वो फ्री रहते हैं। इसका जो एंथर रहता है वो डाइथिकस रहता है। ये जो एंथर है वो इंट्रोज अंदर की ओर पाए जाते हैं। इसमें ग्लैन्युलर पॉलन ग्रेन इसमें प्रेजेंट रहता है, या फिर ये एक विसिन थ्रेड्स लाइक जैसे मास में ये सराउंडेड या फिर बाउंडेड रहते हैं, जिसे हम कहते हैं पॉलिनिया। स्टिग्मा, स्टाइल और स्टेमन्स ये तीनों आपस में इस तरह से ही जुड़े हुए या अटैच रहते हैं, जैस जो जैसे कि हम जब हम देखते हैं तो यह सिंगल स्ट्रक्चर की तरह यह दिखाई देते हैं और इस स्ट्रक्चर को हम कॉलम या फिर गायनेड्रियम कहते हैं। तो यह सबसे बेसिक या फिर मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक पार्ट होता है ऑर्किड फ्लावर को रिप्रेजेंट करने का। कुछ ऑर्किड्स में, मतलब कुछ नहीं, बहुत सारे ऑर्किड्स में पॉलिनिया का एक पेयर होता है जो आपस में कनेक्टेड रहते हैं ग्लैंडुला या कॉर्पस्कुलम से, और एक उनमें एक स्टॉक पाया जाता है कॉडिकल। उस कॉडिकल के हेल्प से वो दोनों ग्लैंडुला या कॉर्पस्कुलम से एक दूसरे से या अटैच रहते हैं। कौन? पॉलिनिया। तो एक ओवरी और स्टेमन के बीच में कनेक्शन रहता है जी, जो कि एक रोस्टेलम से प्रोड्यूस हुआ रहता है। इसमें कई बार स्टेमिनोड्स भी प्रेजेंट रहते हैं। ये पॉलिनिया एंड गायनेड्रियम, इसमें एंथर कैप, ये देखिए पॉलिनियम और विसीडियम ये दोनों आपस में कॉडिकल से अटैच्ड हैं। तो ये एक उनके पॉलिनिया और एंथर का यह डायग्राम है। गायनेशियम इसमें तीन कार्पल्स प्रेजेंट रहते हैं, ट्राइकार्पेलरी कहते हैं, आपस में जुड़े हुए रहते हैं। ओवरी इनकी सुपी सॉरी इंफीरियर रहती है। इसमें एक लॉक्यूल्स प्रेजेंट रहता है, एक लॉक्यूल में एक या एक से ज़्यादा ओव्यूल्स इसमें पाए जाते हैं और जो कि पराइटली प्लेस्ड रहते हैं, इसलिए इसका प्लाजेंटेशन जो रहता है वो पराइटल प्लाजेंटेशन कहलाता है। अपोस्टेसिया स्पीशीज़ में ट्राइलॉक्यूलर मतलब तीन ऑक्यूल के प्रेजेंट होते हैं और एक्साइल प्लाजेंटेशन कहते हैं। तो ये थी क्या गायनेशियम की बात। अगर स्टिग्मा की बात करें तो स्टिग्मा इसमें तीन रहते हैं, जो कि दो बाहर की तरफ या लेटरल पोजीशन में रहते हैं, वो फर्टाइल रहते हैं, और जो थर्ड जो स्टिग्मा जो रहता है वो एक आउटग्रोथ की तरह स्टेराइल, जो थर्ड स्टिग्मा रहता है वो स्टेराइल है, वो एक आउटग्रोथ की तरह बाहर की ओर निकल जाता है, जिसे हम कहते हैं रोस्टिल रोस्टिलम। तो यह एंथर से और फर्टाइल स्टिग्मा से या कॉलम का जो सेंटर पार्ट होता है उससे एक दूसरे से अटैच रहते हैं।
तो इन अ वे अगर हम गाइनेशियम की बात करें तो दो इसमें फर्टाइल स्टिग्मा रहते हैं और एक इसमें इनफर्टाइल स्टिग्मा रहता है। फ्रूट्स एंड सीड्स की बात करें तो फ्रूट्स इसमें यूजुअली कैप्सूल रहते हैं और लार्ज नंबर ऑफ इसमें सीड्स पाए जाते हैं जो कि बहुत ही स्मॉल रहते हैं। इनका जो सीड रहता है वो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड रहता है और जो इनका पॉलिनेशन होता है वो विंड पॉलिनेशन के थ्रू होता है। कई बार इसमें इंसेक्ट्स के थ्रू भी इसमें पॉलिनेशन होता है। तो ये है तो well adopted by insect pollination, क्योंकि इसमें कुछ कुछ कैरेक्टर जैसे लार्ज साइज़ हो गया, इसमें प्लीजेंट स्मेल आते हैं इनके फ्लावर्स में, नेक्टार ग्लैंड प्रेजेंट रहता है, इसलिए इंसेक्ट इसमें ईजिली अट्रैक्टेड हो जाते हैं और पॉलिनेशन की प्रक्रिया को यह पूरा करते हैं। ये हैं इसके फ्लोरल फार्मूला। इसमें जो है ब्रैक्टिएट होते हैं, zygomorphic, perianth three plus three, androecium one और टू जो कि गायनेशियम से अटैच्ड रहते हैं, गायनेशियम इसमें है थ्री जो कि आपस में जुड़े हुए रहते हैं और इनकी ओवरी रहती है इन्फीरियर, इसके ऊपर में एक स्लीपिंग लाइन की तरह डिनोट किया जाता है। ये एक स्पीशीज़ है जिसका हम कहते हैं जियोक्सिन स्ट्रैटलियोमेटिका। ये Orchidaceae Family से बिलोंग करता है। अगर आप फ्लोरल फार्मूला देखें तो फ्लोरल फार्मूला कुछ इस तरीके से है जिसमें ब्रैक्टिएट प्रेजेंट है, तीन टेपल बाहर की ओर और तीन टेपल अंदर की ओर। एंड्रेशियम भी इसमें तीन है जो गाइनेशियम से स्टिक्ड है और इसमें बीच में है रोस्टेलम, एंथर जो है वो इसमें है स्टैमिनोड्स, फर्टाइल स्टिग्मा। तो ये है इसके फ्लोरल डायग्राम। अगर हम इनकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे पहला है फूड। तो यह इस यह जो स्पीशीज़ है, इस फैमिली के जो स्पीशीज़ हैं वो एज अ फूड मतलब एडिबल पार्ट या कंज्यूमिंग पार्ट की तरह हम इसे यूज़ करते हैं। फ्लेवर, एज अ फ्लेवर भी, एज अ फ्लेवरिंग एजेंट भी यह काम करते हैं, जैसे चॉकलेट हो गया या केक है या आइसक्रीम है तो उसमें एक स्पीशीज़ है वैनिला पेनिफोलिया, वैनिला फ्रेगरेंस, इसमें से वैनिला को यील्ड किया जाता है जो कि एक फ्लेवरिंग एजेंट होते हैं, एरोमा जो प्रोवाइड करते हैं। इनका जो कैप्सूल्स जो होता है इन्हें हम यूज़ करते हैं जिससे हमें परफ्यूम्स भी मिलते हैं, आइसक्रीम्स वगैरह में भी इसका टेस्ट आता है। मेडिसिनल यूज़ भी होता है, जैसे एक स्पीशीज़ है यूलोफिया एपिडेंड्रिस, इस स्पीशीज़ का जो रूट जो होता है वो एज अ मेडिसिन वर्मीफेज करके एक डिजीज़ होता है, उसके लिए भी एज अ मेडिसिन इसका यूज़ किया जाता है। डाई के फॉर्म में भी हम इसका यूज़ करते हैं, जैसे जो स्पीशीज़ है कैलेंथ वेरा वेरा ट्राइफोलिया स्पीशीज़, इसका जो लीव्स होता है वो ग्लाइकोसाइड इंडिकेन को या कंटेन करता है, जो इंडिगो ब्लू डाई को फॉर्म करता है। ऑर्किड फ्लावर आप सभी जानते हैं कि कितना फ्रेगरेंटेड या फ्लावर होता है और इसमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग अरोमा पाया जाता है और इसके जो फ्लावर्स रहते हैं वो बहुत ही कलरफुल रहते हैं, बहुत ब्यूटीफुल रहते हैं। इसलिए एज अ शो प्लांट या as a show flower ornamentally तरीके से हम इसका यूज़ करते हैं। तो ये थे कुछ वेजिटेटिव फ्लोरल कैरेक्टर्स और इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस Orchidaceae Family के Orchidaceae Family के। आज के टॉपिक में हमारा इतना ही। हम आपसे मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग stay safe and keep smiling everyone.